Hello everyone, I hope you all are doing good. आज हम ऐसे तीन कॉन्सेप्ट्स को देखेंगे जो कि inter-related एंड इंटरकनेक्टेड है। कुछ बुक्स ऐसे कहते हैं कि ये जो तीन कॉन्सेप्ट्स हैं ना, ये बेसिकली law के अंदर आने वाले तीन डिफरेंट हेड्स नहीं है, सेपरेट टॉपिक्स नहीं है, बल्कि ऐसे कॉन्सेप्ट है जो कि एक law या एक रूल के अंदर आने वाले तीन डिफरेंट लीगल aspects है, एंड वो है legal rights, duties and wrong. ये तीनों चीज़ें आपको हर एक रूल के अंदर मिलेंगी। जैसे कि एग्जांपल देखते हैं, सेक्शन 378 ऑफ इंडियन पीनल कोड। क्या कहता है इंडियन पीनल कोड का सेक्शन 378? कहता है कि अगर कोई भी इंडिविजुअल आपसे बिना पूछे डिसऑनेस्टली आपके पोजेशन से कोई मूवेबल प्रॉपर्टी आपसे ले जाता है तो उसको हम कहते हैं थेफ्ट, राइट। तो थेफ्ट क्या हुआ law के अकॉर्डिंग? Wrong हुआ, राइट। तो यहाँ पर एक इंडिविजुअल का ड्यूटी बनता है कि किसी से भी पूछे बिना उसके पोसेशन में आने वाला मूवेबल प्रॉपर्टी उससे लेके जाया नहीं जा सकता, तो वो उसकी ड्यूटी है। तो अगर ड्यूटी है तो जिस इंडिविजुअल का वो प्रॉपर्टी है तो उसका राइट तो है ना उस प्रॉपर्टी के ऊपर, तो राइट, ड्यूटी एंड Wrong. तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे इस लेक्चर को और समझेंगे कि इन तीनों aspects का बेसिकली मतलब क्या है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं Rights के साथ। देखिए, राइट ना एक ऐसा टर्म है जो कि हम आए दिन सुनते हैं, राइट। और law स्टूडेंट्स तो ऐसे ही सुनते हैं, जैसे कि फंडामेंटल Rights या ह्यूमन Rights, या अगर किसी ग्रुप को दिए जाते हैं जैसे कि, आ, राइट ऑफ वुमेन या राइट ऑफ चिल्ड्रन, या तो फिर किसी चीज़ के ऊपर का राइट जैसे राइट टू एजुकेशन या राइट टू क्लीन एनवायरनमेंट। ऐसे कई सारे तरीके में हम ना राइट के टर्म को यूज़ करते हैं। अरे यार, हम बेसिकली भी बोले ना तब भी हम राइट को कैसे यूज़ करते हैं। जैसे हम कुछ बोलते हैं तो बोलते हैं I am right, है ना, तो या बोलते हैं कि उसने सही बोला, you are right, ऐसे भी बोल देते हैं। या तो एक दूसरे और टर्म में हम इसको यूज़ करते हैं जैसे कि हैविंग अ राइट। तो इसमें ये राइट का क्या मतलब है, या फंडामेंटल राइट या ह्यूमन राइट में ये राइट का क्या मतलब है, यही तो हमें आज इस लेक्चर में समझना है कि आखिर राइट का क्या मतलब है। तो सिंपल तरीकों में बताऊं तो राइट का क्या मतलब है यार, परमिटेड एक्शन होता है राइट। मतलब अगर कोई भी एक्शन परमिट किया जाए, बोला जाए कि आप ये काम कर सकते हैं, या कहा जाए कि ये जो काम है आप वो बिल्कुल बेझिझक कर सकते हो, तब हम कह सकते हैं वो मेरा राइट है, वो मेरा हक है यार, वो मेरा हक बन जाता है, मैं कर सकती हूँ उसको। सिंपल। तो परमिटेड एक्शन, तो कैसे standard of permitted action in a certain sphere, मतलब कि आपके पास राइट है कि आप, आप जो कहना चाहते हैं, वो बोल सकते हैं, एक्सप्रेस कर सकते हैं। जैसे कि आर्टिकल 19 में बोला तो freedom of speech and expression आपको दिया हुआ है, आपको जो बोलना है आप बोल सकते हैं, बट नुइसेंस नहीं क्रिएट करना, राइट। किसी को भी नुइसेंस, जैसे कि आप रोड के बीच में जाके आप चिल्लाना लग गए, बोलने लगे मेरे पास freedom of speech and expression है तो मैं ऐसे सब बोलूंगी, नहीं, वो गलत हो गया। तभी a standard of permitted action within a certain sphere, आपको बताया गया है कि आप क्या कर सकते हो, कैसे आपको करना है ना, वो बताया गया है आपको, ठीक है। तो वो है बेसिकली परमिटेड एक्शन है बेसिकली राइट।
राइट बोला मैंने, ठीक है। अब अगर यही परमिटेड एक्शन आपको law बता दे कि क्या है जो आप कर सकते हो, law कहता है कि क्या है जो आप कर सकते हो, तब उसको हम कहेंगे लीगल राइट। तो देखिए अब देख लेते हैं जैसे कि सैलमंड क्या कहते हैं, मुझे ये डेफिनेशन काफी अच्छी लगी। वो कहते हैं right is an interest recognised and protected by a rule of right. मतलब कोई भी ऐसा इंटरेस्ट जिसको law जो है प्रोटेक्ट करता है एज वेल एज रिकॉग्नाइज करता है। मतलब तो देखिए जैसे इंडिविजुअल के ना काफ़ी सारे तरीके के इंटरेस्ट होते हैं, जैसे कॉन्ट्रैक्ट में एंटर होने का इंटरेस्ट, प्रॉपर्टी सेल करने का इंटरेस्ट, या बिजनेस खोलने का इंटरेस्ट, या एजुकेशन लेने का इंटरेस्ट, लाउड म्यूजिक चलाने का इंटरेस्ट, ऐसे काफ़ी सारे तरीके के इंटरेस्ट होते हैं एक इंडिविजुअल को। अब law क्या करता है, law हर तरीके के इंटरेस्ट को तो प्रोटेक्शन नहीं दे सकता ना। अब जो law को लगता है कि वर्ती ऑफ प्रोटेक्शन है, इसको प्रोटेक्शन देना चाहिए या देने से सोसाइटी में जो है एक बैलेंस मेंटेन होगा, एक पीसफुलनेस रहेगी, तो उन कुछ ऐसे तरीके के इंटरेस्ट को ना law प्रोटेक्ट कर देता है। तो जब law उन चीज़ों को प्रोटेक्ट एंड रिकॉग्नाइज कर देता है, मतलब मान्यता दे देता है, लिख देता है, कहीं पर बोल देता है कि ये राइट है और उसको प्रोटेक्शन भी दे देता है, तब हम कह सकते हैं उस इंटरेस्ट को that it is a right, legal right. आप समझ गए, यही तो सैलमंड समझाने की कोशिश करें। और उन्होंने साथ साथ स्ट्रेस करते हुए बोला कि दोनों चीजें होने जरूरी है, रिकॉग्निशन भी, प्रोटेक्शन भी। अगर कोई ऐसा काम, कोई ऐसा एक्शन आपको उसमें ना law ने बेसिकली रिकॉग्नाइज किया हुआ है बट प्रोटेक्शन नहीं दी हुई, तो वो लीगल राइट नहीं माना जाएगा। जैसे फॉर एग्जांपल आपका फंडामेंटल Rights लिख तो दिया है बट एनफोर्स करने के लिए 32 भी नहीं है, 226 भी नहीं है, आप कोर्ट के पास जा ही नहीं सकते अगर वॉयलेट हुआ, तो ये कैसा राइट हुआ, सिर्फ रिकॉग्निशन, सिर्फ लिख दिया, तो ये बेसिकली राइट नहीं है, ऐसा सैलमंड कहते हैं। वैसे ही अगर एक राइट होना है, किसी पर्टिकुलर एक्शन को राइट कहलाना है, तो उसको रिकॉग्निशन के साथ साथ प्रोटेक्शन भी देनी पड़ती है। अब कोई अगर ऐसा एक्शन है जिसको सिर्फ प्रोटेक्शन दिया है, नो रिकॉग्निशन, अगेन वो एक्शन भी राइट नहीं माना जाएगा। जैसे फॉर एग्जांपल सैलमंड बोलते हैं कि एनिमल्स के पास ना राइट नहीं होता, तो उसी के बेसिस में एक एग्जाम्पल सुनिए। जैसे कि आ, सोचिए कि आ, हमारा law कहता है कि एनिमल्स के अगेंस्ट हम क्रूएल्टी नहीं कर सकते, ठीक है, क्रूएल तरीके से हम उस उनके साथ एक्ट नहीं कर सकते हैं, वो पनिशेबल है। तो यहाँ पर हमने एनिमल्स को प्रोटेक्शन तो दे दी, बट यहाँ पर हम रिकॉग्निशन क्या कर रहे हैं, interest of the society. Society at large चाहती है कि एनिमल्स के टुवर्ड्स में वेलफेयर हो, तो हम उनके सोसाइटी के इंटरेस्ट को बेसिकली रिकॉग्नाइज करें। प्रोटेक्शन तो दे रहे हैं एनिमल्स के इंटरेस्ट को, ठीक है, उनको प्रोटेक्ट कर लिया हमने, तो सिर्फ प्रोटेक्शन से भी एक एक्शन राइट नहीं बन सकता, प्रोटेक्शन प्लस रिकॉग्निशन होनी जरूरी है। अब साथ ही साथ सैलमंड क्या कह रहे हैं, देखिए एक और बात वो बता रहे हैं कि अगर एक राइट एग्जिस्ट करना है, मतलब उसका एग्जिस्टेंस होना है, तो इक्वलेंट मतलब एक कोरिलेटिव ड्यूटी हमेशा दूसरे में रहेगी, ठीक है। तो इस जिसके पास ये ड्यूटी है उसकी बेसिकली ओब्लिगेशन बनती है कि वो इस राइट को वो प्रोटेक्ट करे। मतलब सोचिए कि अगर ए के पास टेन सेंस ऑफ लैंड है, ठीक है, तो बी की ड्यूटी बनती है कि वो ट्रस्पास नहीं कर सकता इस लैंड के अंदर, राइट, सही है ना। तो यहाँ पर वो ये कहते हैं कि राइट को एग्जिस्ट करना है तो ड्यूटी होगा।
अगर ड्यूटी वॉयलेट कर दिया तो Wrong आ जाएगा। आप समझे मैंने क्यों कहा था कि inter-related सा कॉन्सेप्ट है। तो राइट अगर है तो दूसरे में ड्यूटी होगी, बट अगर वो ड्यूटी नहीं करता है और राइट को वॉयलेट कर देता है तो क्या हो जाएगा, ड्यूटी हट जाएगा और Wrong आ जाएगा वहां पे। समझ गए आप मेरी बात? तो सैलमंड इस तरीके से हमें ये कॉन्सेप्ट को समझा रहे हैं। साथ में वो ये कह रहे हैं राइट और ड्यूटी जो है वो कोरिलेटिव्स है। अगर राइट है तो दूसरे में ड्यूटी एग्जिस्ट करेगा ही करेगा, अगर किसी के पास ड्यूटी है तो दूसरे के पास राइट एग्जिस्ट करेगा ही करेगा। ये दोनों कोरिलेटिव aspects है, इस तरीके से वो समझा रहे हैं। साथ ही साथ हम ये देख सकते हैं कि राइट को ना हम दो तरीके से भी डिवाइड कर सकते हैं, apart from kinds of rights. तो मॉरल Rights भी है, Legal Rights भी है। तो जो Rights बेसिकली law हमें बताते हैं उसको हम Legal Rights कह सकते हैं। अब जो राइट्स जो मोरालिटी और एथिक्स के बेसिस में होती है उसको हम मॉरल Rights कह सकते हैं। जैसे किसी की ड्यूटी बनती है, मॉरल ड्यूटी बनती है कि वो अपने पेरेंट्स को ओबे करे, राइट, टीचर्स को ओबे करे, या कोई हेल्प चाहता है तो उसको हेल्प दे, राइट। तो ये सब मेरी मॉरल ड्यूटी है। तो कोरिलेटिवली मॉरल राइट एग्जिस्ट करता है, तो वो वैसी चीजें हो गई मॉरल राइट। अब law के अंदर कुछ कहा जाता है तो उसको हम कहते हैं लीगल राइट, और उसका कोरिलेटिव क्या होगा, legal duty होगा। आप समझ गए, इतनी बात आप समझ गए, ठीक है। अब चलते हैं कि कुछ और definitions जो कि दूसरे जूरिस्ट ने दी हैं उस उनके थ्रू भी समझते हैं कि वो क्या कहना चाहते हैं, आखिर राइट का क्या मतलब है। तो यहाँ पर हम देखेंगे Gray, Holland, Austin and Hibbert के डेफिनेशन, चार definitions को हम समझेंगे। अच्छा, ये बात भी ध्यान रखिए, जब आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए यू नो तैयारी करते हैं तो उसके लिए आप ये काम कर सकते हैं कि जो भी एक जूरिस्ट बोलता है ना, कोई भी डेफिनेशन देता है, जिस तरीके से मैंने अपनी पढ़ाई करी है तो जब भी definitions की बारी आती थी तो मैं कुछ ना कुछ ऐसे स्पेसिफिक वर्ड देख लेती थी, थोड़ा सा अलग अलग तरीके का टर्म जो जूरिस्ट यूज़ करता है ना, तो उस उसके थ्रू मैं समझने की कोशिश करती थी। जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा है ग्रे की डेफिनेशन, वहाँ पर पावर टर्म है जो उन्होंने यूज करा है, हॉलैंड में कैपेसिटी टर्म यूज हुआ है, ऑस्टिन के अंदर मैं आपको समझाऊंगी किस तरीके से उन्होंने अलग से डिफाइन करा है, और हिबर्ट के अंदर तो आप वैसे ही समझ जाएंगे क्योंकि उन्होंने थोड़ा सा इलेबोरेटिव डेफिनेशन दी है, वो मैं आपको समझाती हूँ किस तरीके से। तो ग्रे कहते हैं कि राइट का बेसिकली मतलब क्या है, राइट का मतलब है एक इंडिविजुअल के पास पावर होना, ठीक है। अगर एक इंडिविजुअल के पास पावर है कि वह वो दूसरे इंडिविजुअल को कह सकता है, दूसरे इंसान को कह सकता है उसे क्या करना चाहिए या क्या नहीं करना चाहिए, तब हम समझ जा सकते हैं कि इस इंडिविजुअल के पास राइट है। अब ये जो भी करना चाहिए नहीं करना चाहिए, नहीं, सब कुछ law ने उसके ऊपर इम्पोज किया हुआ है कि भाई तुम ओब्लीज्ड हो ये सब काम करने के या ना करने के, ठीक है ना। तो एक के पास राइट है मतलब उसके पास पावर है, ओके, ठीक है। अब हॉलैंड कहते हैं right is a capacity residing in one man controlling with the assent and the assistance of the state the actions of others. तो यहाँ पर हॉलैंड कैसे कह रहे हैं, कह रहे हैं कि राइट मतलब एक इंडिविजुअल के पास कैपेसिटी है कि वह दूसरे के एक्शंस को ना कंट्रोल कर सकता है। मतलब अगर ए ने अपना बिल्डिंग जो है बी को रेंट पे दिया तो ए बी को कह सकता है कि मुझे आप रेंट पे करो, ठीक है। अगर आप रेंट नहीं पे करते तो ए जाके केस फाइल कर सकता है। तो काइंड ऑफ एक कैपेसिटी होती है दूसरे के एक्शन को कंट्रोल करने की, तो राइट इज अ कैपेसिटी, ठीक है।
अब ये इंडिविजुअल जिसके पास राइट है वो किस तरीके से उसे कंट्रोल कर पा रहे हैं उसके एक्शंस को, with the assent and the assistance of the state. मतलब स्टेट ने उस इंडिविजुअल को राइट दिया है, ठीक है, और उसके पास ये कैपेसिटी दी है कि वो दूसरे इंडिविजुअल्स के एक्शंस को कंट्रोल कर सकता है। तो with the assistance and the assent of the state ही वो इस कैपेसिटी को बेसिकली, अ, एक्सरसाइज कर पा रहा है। सिंपल। तो हॉलैंड कैपेसिटी का टर्म यूज करते हैं। नाउ ऑस्टिन का देखते हैं। नाउ ऑस्टिन कहते हैं a party has right when another और others are bound or obliged by the law to do or forbear towards or in respect of him. तो इसका क्या मतलब हुआ? ऑस्टिन ये समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि देखिए वो राइट को ना राइट होल्डर के पर्सपेक्टिव से नहीं समझा रहे, जिसके पास राइट है उसकी तरफ से नहीं, बल्कि जिसकी ड्यूटी है ना उनकी नज़रों से राइट को समझा रहे हैं। तो वो कैसे कह रहे हैं? कह रहे हैं कि एक इंडिविजुअल के पास राइट है, हम ऐसा कब कह सकते हैं? हम तब कह सकते हैं जब दूसरे इंडिविजुअल के पास कोई ड्यूटी हो कुछ करने की या ना करने की, ठीक है, जो कि उसको लॉ ने, अ, उसके ऊपर इम्पोज करी हुई है कि कुछ करना चाहिए या कुछ नहीं करना चाहिए। किसके टुवर्ड्स में? जिसके पास राइट है। आप समझिए, तो ड्यूटी, जिसके पास ड्यूटी है ना उनकी नज़रों से ऑस्टिन उस डेफिनेशन को समझा रहे कि अगर एक इंडिविजुअल अंडर लॉ ओब्लीज्ड है कुछ एक्शन करने का या ना करने के लिए, किसके टुवर्ड्स में? Towards a person who is having the right. तो हम कह सकते हैं कि इस इंडिविजुअल के पास राइट है। अब J S Mill, John Stuart Mill ने इनकी डेफिनेशन को क्रिटिसाइज कर दिया, कहा कि इनकी जो डेफिनेशन है ना वो इतनी क्लियर नहीं है, वो कुछ करेक्ट तरीके से कुछ समझा नहीं रही। क्योंकि जे एस मिल ने ना एक एग्जाम्पल दिया, सोचिए कि अगर एक इंसान ने गलती करी और उसको कोर्ट में लेके गया और उनके गिल्ट को जो है प्रूव कर दिया कोर्ट में, अब जेलर की ड्यूटी बनती है कि उसको जेल में डाल दे। जेलर की ड्यूटी बनती है अंडर लॉ कि वो कुछ एक्शन करे। क्या एक्शन करे? जैसे ही गिल्ट प्रूव हुआ तो उसको जेल में डाले, राइट, उनकी ड्यूटी बनती है। तो इसका क्या मतलब हुआ? इनकी तो ड्यूटी है जेलर की कि इनको जेल में डालना है, तो इसका मतलब इस इंडिविजुअल के पास राइट है, राइट टू बी इम्प्रिजेंट। तो जे एस मिल ने इस तरीके से क्रिटिसाइज करके कहा नहीं, ये गलत तरीका आपका समझाने का, राइट इस तरीके से नहीं समझाया जा सकता, ड्यूटी के पर्सपेक्टिव से नहीं, राइट के पर्सपेक्टिव, जो राइट होल्डर है उसके पर्सपेक्टिव से आप समझाइए डेफिनेशन को। एनीवेज, आप समझ गए ना कि ऑस्टिन किस तरीके से समझा रहे हैं। तो यहाँ पर ये ऐसा डेफिनेशन होने के कारण आप याद रखेंगे, है ना, मतलब थोड़ा सा डिफरेंस है, ठीक है। अब देखते हैं हिबर्ट की डेफिनेशन। हिबर्ट बेसिकली बोलते हैं कि a right is one person capacity. Again इन्होंने भी ना वर्ड कैपेसिटी यूज करा, बट इलेबोरेटिव वे में इन्होंने अपने डेफिनेशन को डिफाइन करा, एक्सप्लेन करा है। कैसे? कहते हैं कि एक इंडिविजुअल के पास अगर राइट है तो मतलब उनके पास कैपेसिटी है, मतलब दूसरे इंडिविजुअल को कह सकते हैं कि उनको क्या करना चाहिए और क्या नहीं उनको करना चाहिए, ऐसा वो कह सकते हैं, उनके पास कैपेसिटी है। बट वो ये कह रहे हैं कि ये इंडिविजुअल जो है ना जिसके पास राइट है वो ऐसा क्यों, कैसे कर पा रहा है?
With the assistance of third party. ठीक है, अब वो समझा रहे हैं अगर ये इंडिविजुअल के पास राइट है, मतलब वो दूसरे के एक्शन को बोल पा रहा है कि वो उसे क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, बट ये with the help of third party, मतलब अगर थर्ड पार्टी स्टेट हुई, स्टेट ने उसको राइट दिया है, तो ये राइट क्या है, लीगल राइट है। अगर ये थर्ड पार्टी गॉड हुए, गॉड ने उनको राइट दिया है, तो ये राइट क्या है, डिवाइन राइट है। अगर ये थर्ड पार्टी पब्लिक हुई, मतलब जो ओपिनियंस के बेसिस में काम करती है और ये इंडिविजुअल भी इसी पब्लिक के ओपिनियन के बेसिस में ही वो बो-, दूसरों को बोल रहा है कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, ये मेरा राइट है एंड ऑल, तो, तो ये राइट क्या हुआ, मॉरल राइट हुआ। सिंपल। तो आप समझे कि मैंने क्यों बोला कि उन्होंने थोड़ा एक्सप्लेन करा हुआ है डेफिनेशन को, तो ये डिफरेंस आप समझ गए। अब हमारा नेक्स्ट जो सब टॉपिक आ रहा है इसके अंदर वो ये है Theories about Legal Rights. मतलब Legal Rights क्या है, उसका नेचर क्या है या उसका फंक्शन क्या है, उसके बारे में ना दो थियोरीज है। विल थियोरी को देखते हैं ना। विल थियोरी के एक्सपोनेंट्स है H L A Hart, Hegel, Immanuel Kant, Hume, Austin, Holland and Pollock. तो यहाँ पर इस थियोरी को अदरवाइज कहा जाता है एज अ चॉइस थियोरी। तो यहाँ पर ना एक टर्म यूज हुआ है, मुझे बहुत अच्छा लगा, अ, रीड करके, जैसे कि बोला गया है, अ, a right makes the right holder a small scale sovereign. तो क्या कह रहे हैं, जिसके पास राइट है वो एक स्मॉल स्केल सॉवरेन बन जाता है, एक छोटा सा एक सॉवरेन सा बन जाता है जिसके पास राइट है। मतलब क्यों? क्योंकि विल थियोरिस्ट का ये मानना है कि जिसके पास राइट होता है ना वो दूसरे के एक्शंस को कंट्रोल कर सकता है, क्योंकि एक राइट अगर एक इंडिविजुअल के पास है तो दूसरे के पास क्या होगी, ड्यूटी होती है, तो वो दूसरे के एक्शंस को कंट्रोल कर पाता है कि उसे क्या करना चाहिए और उसे क्या नहीं करना चाहिए। ठीक है, जैसे कि ए ने अपने लैंड में एक, अम, एक बिल्डिंग खड़ी करी और बी को जो है रेंट पे दे दिया। अब वो ए बी के एक्शंस को कंट्रोल कर सकता है, कह सकता है कि भाई देखो आपको मुझे रेंट पे करना है हर महीने, इस इस दिन में मुझे पे करना है, तो उसके एक्शंस को कंट्रोल कर पाता है। या ए जो है एक लैंड का ऑनर है तो बी को वो ट्रस्पास करने से मना कर सकता है, ये मेरा लैंड है, मेरा राइट है, इसके ऊपर आप ट्रस्पास नहीं कर सकते हैं, तो वो दूसरे के एक्शंस को बेसिकली कंट्रोल कर पाता है। और साथ ही साथ और इन थियोरी में जो भी लोग आते हैं इन सब का ये बेसिकली मानना है कि कैपेसिटी तो होती है, पावर तो होता है कि दूसरे के एक्शंस को वो कंट्रोल कर पाते हैं, साथ ही साथ ये जैसे ही एक इंडिविजुअल के पास राइट आता है ना तो उसके पास एक काइंड ऑफ चॉइस आ जाता है। तो अभी राइट का जो कनेक्शन है ना चॉइस या विल के साथ है, काइंड ऑफ जिसके पास राइट है ना उसके पास एक चॉइस, एक विल मिल, एक विल जो है उसके साथ कनेक्टेड हो जाता है, मतलब वो अपना चॉइस एक्सरसाइज कर सकता है। जैसे कि, अ, ए ने अपना लैंड खरीदा, ठीक है, तो वो उसमें एग्रीकल्चर कर सकता है, हॉर्टिकल्चर कर सकता है, या तो वो लैंड को मतलब मॉर्गेज में दे सकता है या सेल कर सकता है, किसी भी तरीके से, मतलब अपने राइट को वेव कर सकता है, एक्सटिंग्विश कर सकता है। अब सोचिए जैसे कि ए के पास ना एक, अ, कंप्यूटर है, ठीक है, तो ए क्या करेगा, वो ए जो है अपना कंप्यूटर यूज़ कर सकता है, तो वो बी को क्या बोल सकता है, देखो भाई ये मेरा कंप्यूटर है, तुम यूज़ नहीं कर सकते, या ऐसे बोल सकता है, ठीक है। अगर बी ने यूज़ करा तो ए जाके केस फाइल कर सकता है और वो अपने राइट को एनफोर्स कर सकता है, या तो फिर वो बी को बोल सकता है अच्छा आपको यूज़ करना है आप यूज़ कर लो, ठीक है, ऐसे बोल सकता है। तो काइंड ऑफ एक चॉइस मिल जाती है, एक विल से कनेक्टेड हो जाता है राइट का कॉन्सेप्ट। तो यही है ये जो बात जो ये थियोरी कह रही है कि राइट जो कॉन्सेप्ट है ना उसका कोर एस्पेक्ट जो है विल है, विल से कनेक्टेड, चॉइस से कनेक्टेड है द कॉन्सेप्ट ऑफ राइट। साथ में एच एल ए हार्ट भी कहते हैं इंडिविजुअल का डिस्क्रीजन ही most important feature of right है। डिस्क्रीजन है जो राइट के साथ कनेक्टेड एस्पेक्ट है, राइट का मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर है डिस्क्रीजन, उसका चॉइस है उसके अंदर, पावर है उसके अंदर, ठीक है। और पुश्ता कहते हैं कि a legal right is a power over an object. जैसे ही एक इंडिविजुअल के पास राइट आता है किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर, तो वो पूरा जो ऑब्जेक्ट है ना इस राइट होल्डर के विल से सब्जेक्टेड हो जाता है। मतलब उस ऑब्जेक्ट के साथ जो करना है, मतलब इसको बेचना है, नहीं बेचना है, जला देना है, जो भी है, ठीक है, वो सब इस राइट होल्डर के ऊपर हो जाता है, मतलब उसके पावर के ऊपर हो जाता है। सिंपल। तो आप समझ रहे हैं कि किस तरीके से कह रहे हैं कि राइट और विल जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो कनेक्टेड aspects हैं, ठीक है। तो आप हॉलैंड की डेफिनेशन रीड करके देखिए, ऑस्टिन की डेफिनेशन रीड करके देखिए, तो हमें काइंड ऑफ नजर आता है कि वो सब इसी चीज़ों के बारे में बात करते हैं कि दूसरे के एक्शंस को कंट्रोल कर सकते हैं या राइट और विल का कनेक्शन है, इस तरीके से बात करते हैं। तो पॉलक भी कैसे डिफाइन करते हैं, कहते हैं right is a freedom allowed और पावर कन्फर्ट, मतलब फ्रीडम और पावर जो आपको लॉ देता है ना वही है बेसिकली राइट। अब क्रिटिसिज्म भी है। क्रिटिसिज्म क्या है, डगविट क्या बोलते हैं कि जो लॉ है ना उसका जो बेस है वो है सोशल सॉलिडारिटी, मतलब एक काइंड ऑफ यूनिटी लेके आना सोसाइटी के अंदर। लॉ का ये काम नहीं है कि सब्जेक्टिव विल प्रोवाइड कर देना, मतलब आप चॉइस दे देना इंडिविजुअल को जो भी जिसके पास राइट है, ऐसा नहीं है उसका काम, बल्कि लॉ का काम है कि social solidarity, kind of unity बनाए रखना, मतलब राइट टू इक्वालिटी, ये एक राइट है, राइट। क्यों दिया हुआ है कि हर एक इंडिविजुअल जो है इक्वली ट्रीट किया जाएगा बाय the law, equally माना जाएगा, राइट, हर एक इंडिविजुअल इक्वल होगा लॉ के सामने। तो वहां पे सब्जेक्टिव विल की बात नहीं हुई, बल्कि एक सोशल सॉलिडारिटी की बात हो रही है, वही लॉ का बेस है, ऐसा डगविट ने कहा क्रिटिसाइज करते हुए। अब नेक्स्ट है interest theory. Now interest theory के बेसिकली एक्सपोनेंट, जो मेन एक्सपोनेंट है वो है हियरिंग, ठीक है, और इसको कहा जाता है as a benefit theory also, इस नाम से भी जाना जाता है। तो उनके हिसाब से लीगल राइट का क्या मतलब है, legal right is a legally protected interest. अब किसी इंटरेस्ट को अगर लॉ प्रोटेक्ट करता है उसको राइट कहा जाता है, ऐसे उनका मानना है। तो इस थियोरी का ये मानना है कि जो राइट है उसका जो कनेक्शन है वो विल के साथ नहीं है, बल्कि राइट का जो कनेक्शन है वो इंटरेस्ट के साथ है। जैसे मैंने आपको पहले समझाया था जब मैं सैलमंड की डेफिनेशन बोल रही थी कि उन्होंने कहा था ना कि किसी भी तरीके का इंटरेस्ट जिसको प्रोटेक्शन मिलती है और रिकॉग्निशन मिलती है बाय लॉ, उसको हम लीगल राइट कहते हैं। तो मैंने कहा था ना कि किसी भी तरीके का इंटरेस्ट हो सकता है इंडिविजुअल का, कॉन्ट्रैक्ट में एंटर होने का, बिजनेस करने का, ऐसा सब कोई भी इंटरेस्ट हो सकता है, राइट। तो जब लॉ कुछ इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट कर देता है, रिकॉग्नाइज कर देता है, तब उसको बेसिकली हम राइट कहते हैं। तो ऐसा ही मेन एक्सपोनेंट हियरिंग का मानना है एंड ऐसा ही सैलमंड का भी मानना है। बकलैंड बोलते हैं कि a legal right is an interest और एन एक्सपेक्टेशन गारंटीड बाय law. मतलब कोई अगर लॉ आपको कोई इंटरेस्ट जो गारंटी कर देता है, मतलब दे देता है, कोई इंटरेस्ट कह देता है कि भाई ये आप ये ये चीज़ है, ठीक है, आप ये सब कर सकते हो, तो उसको बेसिकली राइट कहा जाता है। तो इस इस थियरी का बेसिकली मोटो यही है कि ये बताना कि राइट और इंटरेस्ट में ही कनेक्शन है। ना अब क्रिटिसाइज क्या किसने करा, ग्रे ने करा। प्रोफेसर ग्रे ने ये कहा कि जो ये थियोरी है ये पार्शली ठीक है, तो हमें थोड़ी थोड़ी ठीक लग रही है, बट इसमें प्रॉब्लम क्या है, उन्होंने ये कहा कि right as such, right itself interest नहीं है, बल्कि राइट एक ऐसा मीन्स है, एक ऐसा यू नो, एक ऐसा चीज है जिसके थ्रू इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट किया जाता है, ऐसा ग्रे कह रहे हैं। अब प्रोफेसर एलन आए, कहते हैं मैंने दोनों थियोरीज देख ली और दोनों थियोरीज के कुछ कुछ बातें मुझे सही भी लगी, बट राइट का अगर नेचर या फंक्शन समझना है इन दो थियोरीज के थ्रू तो हमें इन दो थियोरीज को कनेक्ट करना होगा। तो उन्होंने कहा राइट का सिर्फ मतलब लीगली प्रोटेक्टेड इंटरेस्ट या राइट का सिर्फ मतलब कोई लीगली प्रोटेक्टेड पावर नहीं होता, बल्कि राइट का मतलब होता है कोई ऐसा पावर जो कि लॉ ने आपको दिया है जिसके थ्रू आप किसी भी इंटरेस्ट को फुलफिल कर सकते हैं या अटेन कर सकते हैं। तो इतनी बात आपको समझ आ गई। अब नेक्स्ट बात है Elements of Legal Right. तो यहाँ पर सैलमंड कहते हैं, देखिए जो लीगल राइट होता है ना उसके पांच एलिमेंट्स होते हैं। तो आप राइट के कॉन्सेप्ट को ना तोड़ सकते हैं, पांच तरीके से तोड़ सकते हैं और समझ सकते हैं। देखिए पर्सन ऑफ इनहेरेंस या ऑनर और सब्जेक्ट ऑफ राइट मतलब जिस इंडिविजुअल के पास राइट होता है उसको हम पर्सन ऑफ इनहेरेंस कहते हैं। नाउ नेक्स्ट है पर्सन ऑफ इंसिडेंस, मतलब जिस इंडिविजुअल के पास ड्यूटी होता है, करस्पॉन्डिंग ड्यूटी, बिकॉज दूसरे के पास राइट है तो इसके पास ड्यूटी है, तो जिसके पास ड्यूटी है उसको बोलते हैं पर्सन ऑफ इंसिडेंस। थर्ड है कंटेंट, मतलब एक इंडिविजुअल के पास अगर राइट है तो दूसरे इंडिविजुअल को कुछ करना होता है या कुछ नहीं करना होता, मतलब कुछ एक्शंस होते हैं जो वो कर सकता है और कुछ होते हैं जो वो नहीं कर सकता, तो वो दैट एक्ट और फॉरबियरेंस वो बेसिकली कंटेंट ऑफ राइट होता है, ठीक है। नाउ फोर्थ वन है ऑब्जेक्ट, मतलब किस चीज के ऊपर राइट है, गाड़ी है, लैंड है, क्या है, किसके ऊपर राइट है, तो वो बेसिकली बन जाता है object of right. Now next one is title. Title मतलब किस पर्टिकुलर इवेंट के थ्रू वो राइट जो है उस राइट होल्डर के ऊपर वेस्ट हुआ है, ठीक है। तो ये हो गया बेसिकली टाइटल। बट इस पांचों को हम एक एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे तब आपको क्लियर कट समझ आएगा। जैसे कि सोचिए कि ए ने बी से एक लैंड खरीदा, ठीक है। नाउ ए कौन है? पर्सन ऑफ इनहेरेंस, उसके पास वो राइट है तो पर्सन ऑफ इनहेरेंस, ठीक है। अब ए के पास वो लैंड है तो सी डी बी जो भी इंसान है वो कोई भी ट्रेसपास नहीं कर सकता उस लैंड के ऊपर, तो बाकी सब के ऊपर क्या है, कुछ तरीके का ड्यूटी है, तो वो सब क्या हुए, पर्सन ऑफ इंसिडेंस, ठीक है। अब कंटेंट क्या है, इनका ये लैंड है तो किसी को भी इंटरफेयर नहीं करना, कोई ट्रेसपास नहीं कर सकता, तो वो सब क्या हुए, कंटेंट हो गए। नाउ ऑब्जेक्ट क्या है, ये लैंड है object, object of the right. Title क्या है, बेसिकली ए ने ये लैंड जो है बी से खरीदा था, सेल डीड बनाया था, ठीक है, ट्रांसफर करा था, तो वो सेल बेसिकली क्या हो गया, टाइटल ऑफ राइट हो गया। सिंपल। तो ये हो गए पांच Elements of Legal Right. तो अब हमने राइट का कॉन्सेप्ट समझ लिया, अब दूसरे कॉन्सेप्ट में समझते हैं उसका कोरिलेटिव है ना, क्या है, ड्यूटी। अब वो क्या है, Duty देखिए बहुत सिंपल है। क्या है ड्यूटी? ओब्लिगेशन। अब कोई इंडिविजुअल कोई काम कर सकता है या कोई काम नहीं कर सकता, वो उसकी ओब्लिगेशन है, तो वो क्या है? वो ड्यूटी है। तो अगर वो ओब्लिगेशन law आपके ऊपर इंपोज कर दे तो उसको हम क्या बोलेंगे? लीगल ड्यूटी बोलेंगे। जैसे मेरियम वेबस्टर में ये कहा जाता है कि duty means legal obligation to do और not to do something. तो वो law के पर्सपेक्टिव में समझा रहे हैं कि ड्यूटी का मतलब होता है लीगल ओब्लिगेशन, कुछ काम कर सकते हो या कुछ काम है जो आप नहीं कर सकते हो, उसको कहते हैं ड्यूटी। अब definitions देख लें, तीन definitions के बारे में बात करेंगे, Salmond, Keaton and Professor Gray. तो सैलमन कहते हैं duty is an obligatory act, same simple obligation, right. तो वो कह रहे हैं कि इसका ऑपोजिट क्या है? Wrong. मतलब अगर आप अपनी ड्यूटी करते हैं, मतलब जो काम आपको कहा गया कि करना है या नहीं करना, क्या अगर आप उसकी तरह करते हैं तब आप Wrong को अवॉइड करते हैं। बट अगर आप अपनी ड्यूटी नहीं निभाते, मतलब ओब्लिगेशन नहीं निभाते हैं, तब क्या होता है? Wrong अराइज होता है। तो वो ये कहते हैं कि ड्यूटी और Wrong दो ऐसे कॉन्सेप्ट्स है, कोरिलेटेड से कॉन्सेप्ट, inter-related से कॉन्सेप्ट है, तो एक का होना या ना होना दूसरे के होने या ना होने पे डिपेंड करता है। सिंपल हो गया। Then तो ओब्लिगेटरी एक्ट है जो सैलमन ने वर्ड यूज करा, वो याद रखिए। नाउ देखते हैं कीटन कैसे बोल रहे हैं। कीटन कहते हैं कि ड्यूटी का मतलब होता है कोई भी तरीके का एक्शन, राइट, या कोई भी तरीके का चीज जो आप नहीं कर सकते, उसी को बेसिकली हम ड्यूटी बोलते हैं, ठीक है। और उसको एनफोर्स कौन करता है? उसको बेसिकली एनफोर्स करता है स्टेट। किसके रेस्पेक्ट में? जिसके पास राइट होता है। तो जिसके पास राइट है उसके रेस्पेक्ट में स्टेट अगर कोई एक्शन या किसी एक्शन को ना करने को एनफोर्स करता है तो उसको हम कह सकते हैं वो ड्यूटी है, जिसका ऑपोजिट क्या है? Wrong है। सिंपल, ये भी हो गया। तो यहाँ पर दो टर्म्स यूज हुए हैं, एक तो सैलमन ने ओब्लिगेटरी एक्ट यूज करा था, तो केटन ने ओब्लिगेटरी एक्ट नहीं बल्कि एक्ट और फॉरबिरेंस यूज करा और एनफोर्स्ड बाय स्टेट भी यूज करा। तो ये दो टर्म आप याद कर सकते हैं। तो प्रोफेसर ग्रे भी इसी, you know similar way में ही समझाते हैं। तो कुछ चीज कर सकते हैं या कुछ चीज जो आप नहीं कर सकते उनको हम ड्यूटी कह सकते हैं, राइट। और ये सारी चीजें जो है बेसिकली आपके ऊपर इम्पोज कर दी गई है। क्यों इम्पोज करी है? To protect legal rights which are given to somebody else, right. किसी को लीगल राइट दिया गया है, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए आपको कहा गया है कि आप कुछ काम कर सकते हो या कुछ आप काम नहीं कर सकते हो, राइट। तो उसको बेसिकली उस एक्शन या उस फॉरबेरेंस को बेसिकली कहा जाता है ड्यूटी। तो यहाँ पर आपको जो बात याद रखनी है वो ये है, एक्ट्स और forbearances and to protect legal right. चलिए अब देखते हैं kinds of Duty. देखिए दो तरीके के duties होते हैं, एक तो है लीगल ड्यूटी एंड एक है मॉरल ड्यूटी। लीगल ड्यूटी क्या है? जो ड्यूटी आपके ऊपर law इम्पोज करता है। law कहता है you are bound to do something और you are bound not to do something, तो वो क्या हो गया? लीगल ड्यूटी, जो law कहता है। अब जो law नहीं कहता बल्कि जो ह्यूमन कॉन्शियंस से आते हैं या मोरालिटी के बेसिस में या एथिक्स के बेसिस में या सोसाइटी जो फॉलो करती है उन, उनके बेसिस में जो कुछ duties आते हैं ना, तो उसको हम क्या कहते हैं? मॉरल duties कहते हैं। जैसे duty to obey your parents. अब kinds of legal duties क्या क्या हैं देख लेते हैं।
तो पहला है positive duty and negative duty. अब law आपको कुछ कहता है कि कुछ काम आपको करना है, ये आपको करना ही करना है, तो वो क्या हो गया? पॉजिटिव ड्यूटी। जब कुछ करने को कहा जाता है तब कह सकते हैं पॉजिटिव ड्यूटी। नेगेटिव ड्यूटी क्या है? जब law आपको कहता है कि कुछ काम आपको नहीं करना है, तो वो क्या हो गया? Negative duty. तो ए ने अगर बी को अपना लैंड रेंट पे दिया, ए की ड्यूटी बनती है कि रेंट पे करें, तो वो है पॉजिटिव ड्यूटी। ए ने लैंड खरीदा, बी की ड्यूटी बनती है कि उस लैंड में ट्रेसपास ना करे, तो वो क्या हो गया? नेगेटिव ड्यूटी। ठीक है, तो ये हो गया पहला क्लासिफिकेशन। दूसरा है primary and secondary duty. Primary duties ऐसे duties होते हैं जो इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट करते हैं, उनको कुछ और ड्यूटी की सपोर्ट की जरूरत नहीं होती, वो इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट करेंगे। ठीक है, नाउ सेकेंडरी duties ऐसे ड्यूटी होते हैं जो बेसिकली प्राइमरी ड्यूटी जब वॉयलेट होता है ना, तब एक नया ड्यूटी अराइज होता है, तो वो होता है सेकेंडरी ड्यूटी। तो सेकेंडरी ड्यूटी का ना इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस नहीं होता, बल्कि वो कब अराइज होता है? For the enforcement of some other duty. मतलब प्राइमरी ड्यूटी को एनफोर्स करने के लिए जब अराइज होता है कोई ड्यूटी, तो उसको हम सेकेंडरी ड्यूटी कहते हैं। सिंपल। जैसे फॉर एग्जाम्पल सोचिए ए और बी ने ना मिलकर कॉन्ट्रैक्ट बनाया, तो ए ने कहा कि देखिए मैं अपना लैंड आपको सेल करने के लिए रेडी हूँ, ठीक है। तो बी ने कहा ठीक है मैं सच एंड सच अमाउंट जो है आपको तीन महीने में दे दूंगा। अब ए ने क्या करा, ए ने बी को सेल करने के बजाय उसको सी को सेल कर दिया। तो अब बी गए कोर्ट के सामने और उन्होंने केस फाइल कर दिया ए के अगेंस्ट। ठीक है, तो यहां पर जो ड्यूटी अब ए पे अराइज होगी वो होगी सेकेंडरी ड्यूटी। नाउ नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्लासिफिकेशन है absolute duty and relative duty. अब यहां पर ये जो क्लासिफिकेशन है ना बेसिकली ऑस्टिन ने दी है। जॉन ऑस्टिन कहते हैं कि दो तरीके के duties और एग्जिस्ट करते हैं। ऐसी duties जिनके करस्पॉन्डिंग में राइट नहीं होता उसको हम एब्सोल्यूट ड्यूटी कहते हैं, और ऐसी ड्यूटी जिनके करस्पॉन्डिंग में राइट होता है, ठीक है, करस्पॉन्डिंग राइट एग्जिस्ट करता है, तो उसको हम रिलेटिव ड्यूटी। और ऑस्टिन ने चार तरीके की duties भी समझाई जो कि एब्सोल्यूट ड्यूटी है। तो first one is duties not regarding persons. तो उन्होंने ये कहा कि जो ड्यूटी आपको गॉड के टुवर्ड्स होती है ना वो एब्सोल्यूट ड्यूटी होती है, वहां पे करस्पॉन्डिंग राइट नहीं होता। Second one self regarding duty, मतलब ऐसी ड्यूटी जो आपको अपने ओर होती है तो वो भी एब्सोल्यूट ड्यूटी होती है क्योंकि वहां पे करस्पॉन्डिंग राइट नहीं होता। जैसे for example duty not to commit suicide. Third one duty towards sovereign और स्टेट, मतलब वो ये कह रहे हैं स्टेट और सॉवरिन के बीच के टुवर्ड्स कोई ड्यूटी होती है ना तो वो एब्सोल्यूट ड्यूटी होती है, क्योंकि ऑस्टिन कहते हैं राइट और ड्यूटी का जो रिलेशन है ना वो बेसिकली इंडिविजुअल और इंडिविजुअल्स के बीच में ही रहता है, और वो रिलेशन तब एग्जिस्ट करता है जब एक पॉलिटिकल सुपीरियर मतलब स्टेट या सॉवरिन होता है उसको एनफोर्स करने के लिए। तो ये रिलेशनशिप इंडिविजुअल्स और इंडिविजुअल्स के बीच में ही एग्जिस्ट करता है। तो कोई भी अगर ड्यूटी इंडिविजुअल को होती है आ, किसके टुवर्ड्स, अगर स्टेट और सॉवरिन के टुवर्ड्स होती है तो वो एब्सोल्यूट ड्यूटी होती है। And fourth one duty towards indeterminate persons और पब्लिक। तो ऑस्टिन ये समझाते हैं कि अगर एक इंडिविजुअल की कोई ड्यूटी है टुवर्ड्स जनरल पब्लिक, मतलब बहुत सारे इंडिविजुअल जिसको हम गिन नहीं सकते, इनडिटर्मिनेट पर्सन्स है, तो वहां पर उसका करस्पॉन्डिंग राइट उनके पास नहीं होता, ऐसे ऑस्टिन समझा रहे हैं। जैसे एक एग्जांपल ले लेते हैं, duty not to commit nuisance. तो ऑस्टिन क्या कह रहे हैं पता है? ऑस्टिन ये कह रहे हैं कि अगर एक इंडिविजुअल की ड्यूटी है कि वो नुइसेंस ना कमिट करे तो मतलब पूरे जनरल पब्लिक के टुवर्ड्स में है वो ड्यूटी, तो ये इस पूरे कम्युनिटी के पास ना करस्पॉन्डिंग राइट नहीं। तो इस तरीके से वो समझा रहे हैं कि duties टुवर्ड्स इनडिटर्मिनेट पर्सन्स और जनरल पब्लिक की बात करें ना तो उनके पास करस्पॉन्डिंग राइट नहीं होता, ऐसे कह रहे हैं। तो जो ये जॉन ऑस्टिन की क्लासिफिकेशन है ना उसको बेसिकली जॉन सैलमंड ने क्रिटिसाइज कर दिया, कह दिया कि ये तो गलत है, ये ऐसा हो ही नहीं सकता, राइट है तो ड्यूटी होगा, ड्यूटी है तो राइट होगा, वो करस्पॉन्डिंग मतलब कोरिलेटेड aspects है, ठीक है। तो उन्होंने कहा कि ऐसे कैसे ऑस्टिन कह सकते हैं कि पूरी जनरल पब्लिक के पास राइट नहीं एग्जिस्ट कर सकता, अगर एक के पास ड्यूटी है not to commit nuisance तो पूरे जनरल पब्लिक के पास वो राइट होता है जो कि एनफोर्स किया जाता है by the state representing their public, right, representing their subjects और सिटीजन्स। तो वहां पे कैसे कह सकते हो कि एक करस्पॉन्डिंग राइट नहीं है, गलत है ऐसा कहना। तो और पोलॉक ने भी यही बोला कि अगर पूरी कम्युनिटी के पास राइट है तो पूरी कम्युनिटी को आप जब तोड़ते हो, ब्रेक करते हो, तो उसमें अलग-अलग इंडिविजुअल्स आते हैं, तो मतलब तो इस इंडिविजुअल का जो ड्यूटी है, duty not to commit nuisance, वो बेसिकली हर एक इंडिविजुअल के और जाता है और उन सब इंडिविजुअल को मिला के ही तो कम्युनिटी बन रहा है। तो वो ये समझा रहे हैं कि जो ऑस्टिन के जो कॉन्सेप्ट है वो बिल्कुल ही गलत है। अब तीसरा inter-related एस्पेक्ट क्या है, Wrong. अब Wrong क्या है, सैलमन कहते हैं Wrong का मतलब है Wrong एक्ट। अगर law आपको कुछ कहता है कि भाई ये नहीं करना है, इसका मतलब क्या है कि वो Wrong है, गलत है, Wrong एक्ट है। तो, अ, Wrong भी ना दो तरीके के होते हैं, लीगल Wrong या मॉरल Wrong. लीगल Wrong वो Wrong जो कि law कहता है कि क्या-क्या गलत है, जो, जो एक्ट है आप नहीं कर सकते, वो हो गए लीगल Wrong. मॉरल Wrong कौन से होते हैं, वो Wrong जब ना आप अपनी मॉरल ड्यूटी एक्सरसाइज नहीं करते और मॉरल राइट को वॉयलेट कर देते, तब अराइज होता है मॉरल Wrong. तो लीगल Wrong में भी हम ऐसे ही अप्लाई कर सकते हैं, जब कोई इंडिविजुअल अपना लीगल ड्यूटी नहीं करता है, नहीं निभाता है एंड लीगल राइट को वॉयलेट कर देता है, तब अराइज होता है लीगल Wrong. ओके, now Pollock की भाषा में भी समझ लेते हैं कि आखिर Wrong क्या है। वो कहते हैं कोई भी चीज़ अगर law ने मना करी हो तो उसको हम Wrong कह सकते हैं। अगर थोड़ा सा और लार्जर सेंस में समझे तो हम कह सकते हैं कि अगर एक इंडिविजुअल अपने ड्यूटी को नहीं निभाता है, लीगल ड्यूटी को वो ओमिट कर देता है या वो काम नहीं करता है जो उसको कहा गया है एज अ लीगल ड्यूटी, जो ओब्लिगेशन है उसके ऊपर, तो उसको हम कह सकते हैं कि उसने लीगल Wrong कमिट करा है। तो साथ ही साथ वो ये कहते हैं कि राइट और ड्यूटी ये दोनों तो ना बेसिकली inter-related aspects हैं और साथ ही पॉसिबिलिटी हमेशा होती है कि Wrong एग्जिस्ट कर सकता है कभी भी। मतलब जैसे ही ड्यूटी वॉयलेट हो जाती है, मतलब ड्यूटी कमिट नहीं करते, ड्यूटी नहीं निभाते हैं, तब Wrong एग्जिस्ट करता है। तो ऐसे ये तीनों रिलेटेड aspects हैं। साथ ही साथ वो ये समझाते हैं जो Wrong का कॉन्सेप्ट है ना उसको एराइज होने के लिए हमेशा एक प्री एग्जिस्टिंग ड्यूटी होना जरूरी होता है। वो तो सिंपल सी बात है ना, ड्यूटी होगा तभी तो Wrong आएगा ना, अगर ड्यूटी नहीं होगा तो राइट भी नहीं एग्जिस्ट करेगा, ना ही Wrong आएगा। सिंपल लॉजिक सी बात है। साथ ही साथ वो ये समझाते हैं जो Wrong का कॉन्सेप्ट है ना वो नए duties ही क्रिएट करता है। सिंपल, जैसे ही राइट होता है उसका कोरिलेटिव ड्यूटी होता है। अब कोई ड्यूटी अपनी नहीं निभाता, नहीं करता है वो काम, तो Wrong अराइज होता है। अब Wrong क्या है बेसिकली, नए duties ही तो उसके ऊपर इंपोज हो रही होती है। तो इस तरीके से भी वो Wrong को समझाते हैं। तो हमने समझ लिया राइट Duty and wrong के कॉन्सेप्ट को। तीनों inter-related aspects है ना। आई होप आपको ये तीनों कॉन्सेप्ट्स काफ़ी अच्छे से समझ आ गए होंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मुझे मोटिवेशन मिलती रहे कि मैं काफ़ी सारे ऐसे वीडियोस आपके लिए बनाती रहूं और आप नॉलेज अटेन करते रहें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।